नमस्कार, मैं संजीव कुमार। आज वैज्ञानिक वास्तु और उसके प्रभाव इस पुस्तक के तीसरे अंश को संक्षेप में प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा हूँ। इस अद्वितीय पुस्तक के रचनाकार हैं संजीव गुप्त। दिशा से दशा सुधारना। पूर्व सूर्य भगवान के स्वागत के लिए पूर्व की सभी खिड़कियाँ और दरवाजे प्रातः काल में खोल कर रखें। पश्चिम पश्चिम दिशा में बैठकर कोई निर्णय न लें, हो सकता है आपको पछताना पड़े। वरुण देवता पश्चिम के स्वामी हैं। उत्तर उत्तर दिशा आपके सभी प्रश्नों का उत्तर देता है, आपकी उलझनों को सुलझाता है। वातावरण में चुंबकीय तरंगें उत्तर से दक्षिण की ओर प्रवाहित होती हैं, अतः उत्तरमुखी होकर बैठना उपयुक्त है। कुबेर इस दिशा के स्वामी हैं। दक्षिण दक्षिण अर्थात दक्षिणा देना, अर्थात कुछ गंवाना। दक्षिण दिशा की ओर बैठकर कोई कार्य न करें, अन्यथा स्वास्थ्य एवं धन की हानि हो सकती है। वास्तुशास्त्र के संपूर्ण ज्ञान से चारों फल धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। यही मानव के लक्ष्य हैं। वास्तु नियमों के अंतर्गत बनाए गए भवन उसी तरह ऊर्जा प्रदान करते हैं जिस तरह जब हम सांस लेते हैं तो हमारे शरीर में प्राणाग्नि का संचार होकर हृदय क्रियाशील होकर हमारे लिए जीवनदायिनी ऊर्जा उपलब्ध कराता है।
पूर्वामुखी भवन सुख प्रदान करता है। पश्चिम मुखी भवन भौतिक सुख एवं संपदा प्रदान करता है। उत्तर मुखी भवन संपदा प्रदान करता है। मोक्ष की इच्छा वालों के लिए दक्षिण मुखी भवन अच्छा होता है। यदि पूर्व में स्नानागार, आग्नेय में रसोई घर, दक्षिण में शयन कक्ष, नैऋत्य में ड्रेसिंग रूम, पश्चिम में भोजन कक्ष, वायव्य में गाय का स्थान, धनागार उत्तर में, पूजा ईशान में व्यवस्थित करते हैं तो उपयुक्त वातावरण के संतुलन से युक्त गृह स्वास्थ्य एवं संपन्नता कारक होगा। उत्तर में खजाना, मध्य में ब्रह्म स्थान आँगन, दक्षिण में बेडरूम, शौचालय, स्टोर रूम, पूर्व में बाथरूम, ईशान में पूजा घर, अध्ययन कक्ष, वायव्य में गोस्थल, गेस्ट रूम, पश्चिम में डाइनिंग रूम, शौचालय, नैऋत्य में ड्रेसिंग रूम। मानव अपने शरीर की सुरक्षा तीन प्रकार से करता है। सबसे पहले शरीर की सुरक्षा करती है त्वचा। त्वचा की सुरक्षा के लिए जरूरी है वस्त्र तथा संपूर्ण सुरक्षा होती है मकान से। मकान या भवन को बाह्य त्वचा माना जाता है। त्वचा लाखों रोम छिद्रों के माध्यम से शरीर की गंदगी बाहर निकालती है। वस्त्रों में भी लाखों छिद्र होते हैं। इनसे साफ वायु मिलती है और पसीना बाहर निकलने में सहायता मिलती है। मकान भी अनेक छेदों अर्थात खिड़कियों, दरवाजों आदि के माध्यम से हमारी सुरक्षा करता है। इनसे हवा और रोशनी प्राप्त होती है। जिस प्रकार साफ शरीर, साफ वस्त्र आराम देते हैं, उसी प्रकार साफ सुथरा मकान भी जीवित प्राणी माना गया है।
मन ईश्वर की एक ऐसी विशिष्ट रचना है जिसका प्रभाव सर्वाधिक है। मन ही मनुष्य की समस्त गतिविधियों का संचालन करता है। मन ही मोक्ष का साधन बन सकता है और मन का दुरुपयोग जीवन को नर्क बना सकता है। मन पर उन सभी वस्तुओं का तुरंत प्रभाव पड़ता है जो उसके आसपास जिस अवस्था में, जिस आकार में, रंग में, रूप में स्थित है। अतः यदि भवन का निर्माण व साज सज्जा वास्तु अनुकूल शांतिप्रद है तो हमें अपने मन को संतुलित रखने में सहायता मिलती है। धन्यवाद, नमस्कार। शेष अगले अंक में।